सबसे ज्यादा पत्र संदेश जो मुझे मिले हैं वो दो विशयों पर बहुत अधीक हैं पहला विशय है चैंद्रायान 3 की सफल लेंडिंग और दूसरा विशय है दिल्ली में G20 का सफल आयोजन देश के हर हिस्से से समाज के हर वर्ट से हर उम्र के लोगों के बुझे अंगिनत पत्र मिले हैं जब चंद्रयान 3 का लेंडर चंद्रमा पर उतरने वाला था तब करोणों लोग अलग-अलग माध्यमों के जरिये एक साथ इस घटना के पल पल के साक्षी बन रहे थे इस्त्रो के यूटूब लाइव चेनल पर असी लाग से ज़्यादा लोगों है इस घटना को देखा अपने आप में एक रेकॉर्ड है इससे पता चलता है कि चंद्रयान 3 से करोणों भारतियों का कितना गहरा लकाव है चंद्रयान की इस सफलता पर देश में इन दिनों एक बहुत ही शांदार क्वीच कंपिडिशन भी चल रहा है प्रश्णस परधा और उसे नाम दिया गया है चंद्रयान 3 महा क्वीच माई गौव पर्टल पर हो रहे है इस कंपिडिशन में अब तक 15 लाग से जादा लोग हिस्सा ले चुके हैं माई गौव की सरुवात के बाद यह किसी भी क्वीच में सबसे बड़ा पार्टिसिपेशन है मैं तो आपसे भी कहूंगा कि अगर आपने अब तक इसमें हिस्सा नहीं लिया है तब देर मत करिए अब इसमें 6 दिन और बचे हैं इस क्वीच में जरूर हिस्सा लीजिए मेरे परिवार जनो चंद्रयान 3 की सब्रता के बाद G20 के शांदार आयोजन ने हर भारतिये की खुशी को दोगुना कर दिया भारत मंडपम तो अपने आप में एक सेलिब्रिटी की तरह हो गया है लोग उसके साथ सेल्फी घीचा रहे हैं और घर्व से पोस्ट भी कर रहे हैं भारत ने इस समीट में आफ्रिकन यूनियन को G20 में फूल मेंबर बना कर अपने नेत्रुत्व का लोहा मनवाया है आपको ध्यान होगा जब भारत बहुत सम्रुद्ध था उस जमाने में हमारे देश में और दुनिया में सिल्क रूट की बहुत चर्चा होती थी इस सिल्क रूट व्यापार कारोबार का बहुत बड़ा माध्यम था अब आधुनिक जमाने में भारत ने एक और एकोनोमिक कोरिडोर G20 में सुझाया है ये हैं इंडिया मिडलिस्ट यूरोप एकोनोमिक कोरिडोर ये कोरिडोर आने वाले सेंकडो वर्सों तक विश्व व्यापार का आधार मनने जा रहा है और इस्तिहास इस बात को हमेशा याद रखेगा कि इस कोरिडोर का सुत्रबात भारत की धरती पर हुआ था